Pawan Singh और Shubhankar Mishra के Interview का हम आपको एकदम काला सच बताने जा रहे हैं, क्योंकि अगर आपको लगता है कि Shubhankar Mishra ने Pawan Singh का दो घंटे का Interview करके इतिहास रच दिया है तो सही है आप, लेकिन सोचने वाली बात यह है कि इस दो घंटे के Interview में Pawan Singh ने बताया क्या है। Pawan Singh से तीन सवाल जो सबसे महत्वपूर्ण था, जो पूछा जाना चाहिए था, और हम सब इंतजार कर रहे थे कि चलो जब यह आदमी अपने जीवन का आधा उम्र बिता चुका है तो अब तो सच बताएगा, लेकिन फिर भी सच सामने नहीं आ सका। Pawan Singh की पहली पत्नी नीलम, उन्होंने आत्महत्या क्यों की, उसके पीछे की क्या कहानी थी, इन दोनों के रिश्ते में कड़वाहट क्यों आई, क्या Pawan Singh ने बताया? नहीं बताया। Akshrara Singh के साथ Pawan Singh का ब्रेकअप क्यों हुआ, कौन जिम्मेवार था, अगर Akshrara Singh गलत थी तो किस पॉइंट पे गलत थी, क्या Pawan Singh ने बताया? नहीं बताया। और Pawan Singh का तीसरा रिश्ता ज्योति सिंह, ज्योति सिंह के साथ रिश्ते में कड़वाहट क्यों आई है और दोनों के रास्ते अब लगभग लगभग जुदा जुदा से क्यों हैं? हालांकि दुनिया को दिखाने के लिए दोनों एक है, पर पीछे की कहानी यही है कि हां दोनों में खटास है। वो क्यों हुई थी, क्या इस पर Pawan Singh ने खुल के बोला? नहीं बोला। तो मतलब जिसका इंतजार सब लोग बेसब्री से कर रहे थे कि वो Shubhankar Mishra हैं और Pawan Singh से निकलवा के सच ले आएंगे, तो ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं सर। Pawan Singh इससे पहले जो अलग-अलग जवाब देते आ रहे थे वही जवाब Shubhankar Mishra के सामने दिया है। और Shubhankar Mishra की इतनी हिम्मत नहीं हुई कि किसी भी सवाल के जवाब देने के बाद एक भी क्रॉस क्वेश्चन कर पाए। अगर Pawan Singh ने कहा कि इस कंधे पे दाग लिखा हुआ है, तो Shubhankar Mishra ने मान लिया कि हां दाग लिखा हुआ है। मतलब Shubhankar Mishra ने यह नहीं पूछा सर दाग तीन तीन बार चार चार बार कैसे लिखा जा सकता है। दारू पे उन्होंने सवाल किया जिसका जवाब Pawan Singh ने दिया सही है। हालांकि सवाल Akshrara Singh पे भी किया, लेकिन Akshrara Singh पे ढंग से जवाब Pawan Singh ने दिया नहीं और Shubhankar Mishra की ज्यादा हिम्मत भी नहीं हुई कि उसे हम कुरेद सकें, क्रॉस करके पूछ सकें, क्योंकि Akshrara Singh इससे पहले Shubhankar Mishra को Interview दे चुकी हैं, वो भी तकरीबन दो घंटे से ज्यादा का Interview दिए हैं, जिसमें तकरीबन आधे घंटे से ज्यादा सिर्फ Pawan Singh के रिलेशन पर बात हुई है। Akshrara Singh ने पूरा काला चिट्ठा खोल के रख दिया था Shubhankar Mishra के सामने। लगभग ढाई मिलियन लोगों ने देखा भी था यूट्यूब पे, instagram पे कई करोड़ लोगों ने देखा था, लेकिन Pawan Singh ने अपने तरफ से कुछ नहीं कहा। एक और बात जानते हैं Pawan Singh Interview क्यों नहीं देते हैं? क्योंकि Pawan Singh को पता है कि उनकी जिंदगी में भसड़ ज्यादा है। Pawan Singh सोशल मीडिया पे हिट है, सुपर हिट है, बवाल एकदम है भैया, भौकाल है, बात सही है, लेकिन निजीगत लाइफ में तबाह है। और इस बात को Pawan Singh खुद मानते भी हैं और Pawan Singh को पता है कि अगर हम किसी को जवाब देंगे, किसी के सवालों का सामना करेंगे, तो भाई वो फिर पहले तो हमारे निजीगत जिंदगी के बारे में ही सवाल पूछा जाएगा जहां मैं फंस जाऊंगा। Akshrara Singh पे सवाल पूछा जाएगा, I have no answer. Neelam से सवाल रिलेटेड पूछा जाएगा, I have no answer. और जब ज्योति सिंह से संबंधित सवाल पूछा जाएगा तब भी मेरे पास कोई जवाब नहीं है। जवाब दारू को लेके है, लेकिन यहां भी Shubhankar Mishra खुल के खेल नहीं पाए। मतलब जब Pawan Singh ने कहा कि हां थोड़ा अभी हमने कम कर दिया है पीना, तो Shubhankar Mishra नहीं पूछा सर आप तो पी के स्टेज पे चढ़ जाते हैं, वहां पे आप आके लगते हैं बताने कि हम बाकी लोगों के हाइये बुझी ना। मतलब यह सवाल जितनी मजबूती से पूछा जाना चाहिए था, मुझे लगा उतनी मजबूती से Shubhankar Mishra ने नहीं पूछा। और इस Interview को सिर्फ इसलिए देखा गया क्योंकि Pawan Singh ने अब तक बहुत कम Interview दिया था, तो लोगों को लगा था Pawan Singh कुछ स्पेशल बताएंगे। लेकिन सबसे पहले इस Interview के लिए अप्रोच किया Shubhankar Mishra ने, और Shubhankar Mishra के पास Interview देने Pawan Singh नहीं आए थे, बल्कि Pawan Singh के पास Shubhankar Mishra गए थे। और यहीं पे जब जाने और आने की कहानी बदल जाती है तो फिर सवाल भी बदल जाते हैं। इस बात को जरा गौर से समझिएगा। मतलब अगर कोई व्यक्ति मेरे पास आ रहा है, मेरे घर में आ रहा है मेरा Interview करने, <laughs> तो वो तमीज में बात करेगा और एक लहजे में सवाल पूछेगा और साथ ही साथ उतना ही पूछेगा जितनी मेरी इच्छा हो, क्योंकि वो मेरे घर में बैठा है गुरु। और अगर हम उसके यहां जाते हैं जवाब देने के लिए तो फिर मेरा साम्राज्य, मेरी कुर्सी, मेरा कैमरा, मेरे लोग, मेरा घर, मैं कुछ भी पूछूं फिर कोई रोक नहीं सकता। लेकिन यहां पे कहानी अलग थी। हां, इस Interview और इस Podcast की तारीफ हो रही है, तारीफ होनी भी चाहिए, क्योंकि Pawan Singh ने मुझे लगता है कि अपनी जिंदगी में पहली बार दो घंटे से ज्यादा किसी एक कैमरा को फेस किया है, वो भी सवालों का जवाब देते हुए। एक और बात, जिन्होंने भी इस Podcast को थोड़ी गंभीरता से सुना होगा उनको समझ में आया होगा कि जब Akshrara Singh पे Pawan Singh बोल रहे थे, असहज हो रहे थे, पानी पी रहे थे, बहुत सारी बातें कह नहीं पा रहे थे, Shubhankar Mishra ने उनको थोड़ा सा यू टर्न लेने का मौका कर दिया, यह सवाल पूछ के कि आप लोग उनके मंच पे गाने बजवा देते हैं। और जैसे ही ये चीप लेवल का बहुत ही छोटा सा सवाल उन्होंने पूछा, Pawan Singh को सांस लेने की समय मिल गया और Pawan Singh ने तुरंत फिर सांस लिया भर के और फिर आराम से जवाब दिया कि अब हमारी यह दिन आ गई बा, कि हम उनका स्टेज पर अपन गाना बजवाई, बस हो गया काम सर। फिर Pawan Singh ने यू टर्न लिया और फिर कहानी चेंज हो गई। मतलब ये स्पेस Shubhankar Mishra ने दिया है। जो लोग Interview करते हैं और Interview को बहुत गंभीरता से समझते हैं या सुनते हैं, उनको ये बात समझ में आई होगी कि जब आदमी किसी सवाल पे फंस रहा हो, उसके पास जवाब ना हो, उसी समय आप एक और हल्का सा सवाल कीजिए और वहां से आदमी तुरंत यू टर्न हो जाता है। और Bhojpuri Industry सबसे ज्यादा जिस बात के लिए बदनाम है वो है अश्लीलता, और उस पर तो Shubhankar Mishra ने ना खुल के सवाल पूछा और ना ही ढंग से क्रॉस किया। मतलब जब Shubhankar Mishra सवाल पूछते हैं कि राते दिया बुता के पिया क्या क्या किया, तो Pawan Singh कहते हैं राते दिया बुता के जरूरी थोड़ा है पिया वही करेगा, पिया पैर दबा रहा होगा। मतलब गजब हाल है। जब हम ये जवाब सुन रहे थे मेरा माथा घूम रहा था, ससुरा ये बिहार में हो क्या रहा है। मतलब आप कुछ भी जवाब दे के जा सकते हैं और सामने वाला कुछ भी सुन के दांत चियार के मतलब चुपचाप सुन सकता है बिना क्रॉस किए। ये संभव है क्या? या ऐसा होता है क्या कि दिया बुता के ये सेंस लगाया जाए कि पिया सर दबा रहा हो, हाथ दबा रहा हो, पैर दबा रहा हो? अरे आपने गाना गाया है तो डंके की चोट पे बोलिए कि हाँ हमने गाया है सर। जैसे खेसारी यादव बोलते हैं कि अगर पनीर जरूरी है तो मुर्गे की टांग भी जरूरी है, मतलब बिरयानी भी जरूरी है। वैसे आप खुल के बोलिए। और रही बात Bhojpuri Industry में अश्लीलता दाग लगने वाली बात तो है तो है सर, और वो दाग इसलिए लगा है क्योंकि आप लोग कभी भी भौजी से आगे नहीं बढ़ पाए। बॉलीवुड में नायक नायिका के लिए गाना गाता है और हमारे यहाँ के पावर स्टार और ट्रेंडिंग स्टार भौजी के लिए गाना गाते हैं, तो बदनाम नहीं होगा। और फिर कहिएगा कि बॉलीवुड में भी अश्लीलता है, अश्लीलता पर अंतर है सर। आप भौजी से, भौजी को लेके आप देवघर जाते हैं, भौजी को लेके आप शंकर जी को जल चढ़ाने जाते हैं, वहां नायक नायिका को लेके जाता है, अंतर तो है सर। लेकिन Shubhankar Mishra ने ना ही खुल के इस पे पूछा और Pawan Singh तो खैर खुल के जवाब किसी भी बात का नहीं देते हैं, इसका क्या ही जवाब देंगे खुल के। सवाल पूछा जाना चाहिए था कि Pawan Singh हर गाने में ढूंढी में मुड़ी काहे लगाते हैं। शायद इस बात का कोई जवाब नहीं होता Pawan Singh के पास, लेकिन Shubhankar Mishra ने वो भी नहीं पूछा। मतलब ऐसे नहीं पूछ सकते थे, पर किसी तो बात घुमा के पूछा तो जा ही सकता था ना। पर फिर हमको याद आ जाता है कि अब खेत बेच के आदमी पैसा लगाएगा तो ढूंढी में मुड़ी नहीं लगाएगा। <laughs> हम मजाक कर रहे हैं, पर Bhojpuri में यही चल रहा है। Bhojpuri Industry में गानों के नाम पे छिनरई चलता है और जिनके पास पैसा होता है वो छिनरई भतरई करने के लिए पैसा लगाते हैं। और अभी तो ढंग से हम पोल खोले नहीं है, अभी तो Podcast की बात कर रहे हैं तो, तो इतना पे बस करते हैं। एक और बात जो मुझे ये लगता है कि Shubhankar Mishra को Pawan Singh से पूछा जाना चाहिए था कि भैया आप सांसद लड़ने का, बनने का ख्वाब देखते हैं, चुनाव लड़ते हैं, लेकिन एक पत्रकार जब आपसे पूछती है कि विकास, तो आप कहते हैं मीन्स।
मतलब विकास का क्या मतलब होता है आपको नहीं पता। आप कहते हैं कि हमसे सवाल गायकी पे पूछिए, लेकिन आप चुनाव सांसदी का लड़ रहे हैं। मुझे लगता है Shubhankar Mishra को यह सवाल पूछना चाहिए था कि क्या सिर्फ आपकी लोकप्रियता है इसलिए आप चाहते हैं सांसद बन जाए, क्यों बनना चाहते हैं? हाँ, खेसारी लाल यादव को लेके Pawan Singh ने जो कुछ भी कहा वो ठीक ठाक था। मतलब जिस तरह से Pawan Singh जवाब देते हैं, थोड़ा सा घुमा के, थोड़ा सा रुक के, थोड़ा सा दे तोड़ के, थोड़ा सा जैकेट सरिया के, थोड़ा सा सोच के, वैसे उन्होंने जवाब दिया। अब हम आते हैं इस बात पे कि Pawan Singh Interview क्यों नहीं देते, क्योंकि Pawan Singh Interview लेने की कोशिश हम लोगों ने भी की थी और Pawan Singh ने वैसे यहाँ करके, मतलब ऐसे डायरेक्ट ना नहीं कहते हैं, मतलब थोड़ा इधर उधर करके नाक बोल देते हैं। लेकिन Shubhankar Mishra चूंकि चैनल बड़ा है, फॉलोअर्स ज्यादा हैं और कंटिन्यू कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे थे, तो ना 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 कहते कहते हाँ हाँ हो गया। Shubhankar Mishra ने Interview लिया, दो घंटे तक बातचीत हुई और दो घंटे के बातचीत में बहुत मोटे तौर पे कुछ निकल के नहीं आया। सिर्फ इतना ही निकल के आया कि Pawan Singh जो कैमरा फेस नहीं करते वो कैमरा फेस कर रहे हैं, Shubhankar Mishra धड़ल्ले से सवाल पूछ रहे हैं। एक और बात जो मुझे सबसे मजेदार लगी, जानते हैं सर क्या, Shubhankar Mishra डायरेक्ट कोई सवाल नहीं पूछ रहे थे। Shubhankar Mishra इसे पूछ रहे थे, कमेंट सेक्शन में कमेंट आया है तो कुछ लोग पूछ रहे हैं। अरे भैया क्या कमेंट सेक्शन में लोग सवाल पूछ रहे हैं, डायरेक्ट पूछिए ना कि यह सवाल है जो जनता जानना चाहती है, इसका जवाब चाहिए, आपके साइड से इसका क्या रिप्लाई है। Shubhankar Mishra सॉफ्ट तरीके से सवाल पूछने के लिए जाने जाते हैं और उन्होंने पूछा, मतलब अब तक से Pawan Singh से इतना भी किसी ने नहीं पूछा था। इस Interview की तारीफ सिर्फ इसी वजह से हो रही है। लेकिन जितने सवाल Shubhankar Mishra ने पूछे, टुकड़ों में वो सारे सवाल पहले से पूछ दिए गए थे। चुनाव के दरमियान कुछ यूट्यूबर भाइयों ने पूछा था, उससे पहले कुछ नेशनल मीडिया के चैनल ने पूछा था। जितने सवाल Shubhankar Mishra ने पूछे सारे सवाल पूछ लिए गए थे और Pawan Singh जैसे जवाब देते आए वैसे ही जवाब उन्होंने दिया। मतलब Pawan Singh को पता है कि मेरी स्टोरी, मेरे पीछे मेरी कहानी कुछ और है और वो कहानी कैमरे के सामने नहीं आनी चाहिए, चाहे सामने कितना भी बड़ा Platform हो, सामने कोई भी बैठा और कितने भी लोग देख रहे हो। तो Pawan Singh ने बहुत ही नपे तुले शब्दों में अपना जवाब दिया कि Shubhankar Mishra का भी काम हो जाए, हमारा भी काम हो जाए, दर्शक भी वाह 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 करके खुश हो जाए। और हमें लगता है कि वही हुआ, क्योंकि जब एक आदमी कैमरा फेस नहीं करता और अचानक कैमरा पे आता है तो लोगों को देखने की दिलचस्पी बढ़ जाती है। तो उस तरीके से लोगों ने Pawan Singh को सुना। हाँ, इस पे आपका क्या ऑब्जर्वेशन है आप बता सकते हैं, इस पे आप क्या सोचते हैं वो भी बता सकते हैं।